ये है बीपिंग मूँ टीवी बद्दे के मौके पर सिद्दाथ ने शेहनास को किया माफ फिर से शुरू हुआ दोनों का लव एंड रोमान्स फिनाली से दो हफ्ते पहले बिग बॉस ने चली अपनी चाल आसिम विशाल की खेल का किया पर दाफाश रश्मी जिसाई के दिमाग में आ रहे है सिद्दाथ के खयाल दोनों के बीच बढ़ रही है नजदी किया घर में खेला गया नॉमिनीशन टास फिनाले से पहले मिले टॉप फूर कंटेस्टेंट तो चली एक नज़र डालिए बिग बॉस 13 के डे वन टू वन की चटपटी हाइलाइट्स पर सल्मान खान का सबसे पॉपलर शो बिग बॉस का फिनाले होने में अब कुछ ही रिन बाकी है ऐसे में घर में मौजू सभी कंटेस्टेंट की बीच बिग बॉस का खिताब जीतने की होड भी लगी हुई है दरसल बिग बॉस सभी घरवालों से ये कहते है कि बिग बॉस का ये सीजन 18 हफते में पहुँच गया तो ऐसे में जरूरी हो जाता है कि आप लोगों की इस हरकत पर भी पूर्ण विराम लगाया जाए इसके बाद बिग बॉस घर में मौजू टीवी पर विशाल और आसिम का एक वीडियो चला कर दिखाते हैं जिदमें वो दोनों नॉमिनीशन पर चल्चा करते हुए दिखाई दिए जिसमें आसिम कहते हुए दिखाई दिए कि जब खेलेंगे तो एक दूसरे को तारगेट करने के लिए इसके बाद विशाल कहते है कि माहिरा और पारस को फसाना होगा बतादी कि इस विडियो में आसिम पारस और आर्थी को लेकर भी चर्चा करते हैं ये सब देखकर पारस बुरी तरह से गुस्से में आ जाते हैं इन दोनों से जगड़ा करते हुए माहिरा भी पारस का साथ देने लगती है पल सिदाद चुकला और शेहनास गिल की जोड़ी बिग बॉस की सबसे चहेती जोड़ी है बीते दिनों सिदाद शेहनास के बीच दूरिया आ गई थी और वो अलग हो गए सिदाद ने शेहनास पर कई आरों भी लगाये थे वही शेहनास दे टास के दौरान सिदाद को धका दे दिया था ऐसी में ये लग रहा था कि दोनों के बीच की ये कड़वाट कभी भी नहीं बर पाएगी लेकिन बीते एपिसोड में एक बार फिर से दोनों करीब नज़राए बतादी की शेहनास और सिदाद पे फिर से एक बार बैट शेयर कर लिया इस दोरान सिदाद ने चेस टास को लेकर हुई गलत फैमी पर कहा कि मैं सबसे पहले तुमारा नाम आगे करना चाहता था लेकिन तुम्हें चिडाने के लिए मैंने पहले आर्थिका नामागे कर लिया वही दूसी तरफ शेहनास के अलावा सिदाद और रुश्मी दिसाई की भी मज़ी किया बढ़ने लगी है दरसल दोनों गार्डन एरिया में अकेली बात चीत कर रहे थे ऐसे में रुश्मी सिदाद से कहती हुई नजराई कि वो उनके दिमाग में चल रहे है रुश्मी की ये बाते सुनकर सिदाद भी हैरान हो जाते है वेल ऐसे में लगता है कि ये कंटिस्टेंट अपनी दुश्मनी भुला कर दोस्ट बना चाहते है वेल बिग बॉस अपने आखरी पड़ाव पर पहुँच चुका है बीते एपिसोड में फिर बिग बॉस ने सदिस्टों को एक नॉमिनिशन टास दिया जिसमें चार घरवाले इस हफते घर से बेगर होने के लिए नॉमिनिट हो गए बतादी के स्टास के दोरान एक डूम के अंदर घरवालों को रुकना था इसमें हरे कंटिस्टन को एक एक करके 17 मिनिट तक रह रहा था और ऐसे में परफेक्ट टाइम तक रहने वाले सदिस्ट से सेफ हुए जबकि ज्यादा देर और कम देर तक रुकने वाले नॉमिनिट हो गए बतादी के स्टास में सबसे अच्छा प्रदर्शन आसिम रियाज कर रहा आसिम के अलावा रश्मी दिसाई, पारच्छाब्रा और माहिरा शर्मा ने भी बैतरी इन प्रदर्शन किया इसी वजो से ये सभी कंटेस्टेंट इस हफते के लिए सुरक्षित हो गए वहीं सिद्दात चुकला, आर्ती सिंग, विशाल आदित्य सिंग और शेहनास गिले इस्टास को पूरा नहीं कर पाए इसी के चलते इन चारो को बिग बॉस ने इस हफते घर से बेगर होने के लिए नॉमिनेट कर दिया देखा जाए तो नॉमिनेट हुए इन चार सदस्य में से दो कंटेस्टेंस ट्रॉंग है तो दो कमजोर ऐसे में सिद्दात और शेहनास का एविक्ट होना तो मुश्किल है ऐसे में एविक्शन की ये तलवार वुशालादित्य सिंग और आर्टी सिंग पर गिर सकती है दोनों ही अपनी जर्णी में कुछ खास कमाल नहीं दिखा पा रहे है तो आप ही बताईए इन दोनों में से कौन घर से बेगर हो सकता है वैल बिग बॉस को लेकर ऐसी ही लेटेस्ट और एक्स्क्लूजिव खबरों के लिए लॉग इन करे फीपिंग्मून डाट कॉम